दोस्तों, Kia Seltos का Facelift ग्लोबली अनवील हो चुका है इंटरनेशनल मार्केट के लिए और ये इंडिया में भी इसी साल के एंड में या अगले साल जनवरी तक लॉन्च हो जाएगी। इसका डिज़ाइन आप देख सकते हैं, सिमिलर ही रहने वाला है इंडियन मॉडल का भी। इसका फ्रंट फेसिया के डिज़ाइन को अब पहले से ज़्यादा अपीलिंग बना दिया गया है, जहां आपको एक लंबी सी डीआरएल मिलती है जो इसके front grille के साथ कनेक्टेड है और इसके ग्रिल के डिज़ाइन को भी चेंज कर दिया गया है। फिर इसके हेडलैम्प क्लस्टर में भी चेंजेस हुआ है। पहले इसमें आपको एलईडी रिफ्लेक्टर बेस्ड हेडलैम्प मिलते थे, मगर अब आपको प्रोजेक्टर बेस्ड एलईडी हेडलैम्प मिलेंगे। फिर इसका front bumper को भी रीडिज़ाइन कर दिया गया है। ओवरऑल नई वाली Seltos फ्रंट से देखने में काफ़ी फ्रेश और मॉडर्न लग रही है। साइड प्रोफाइल में ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं हुआ है, पहले जैसे थी अभी भी वैसे ही लग रही है। बस आपको इसमें 17 इंच के नए अलॉयज़ मिलते हैं, जिसका डिज़ाइन काफ़ी यूनिक लग रहा है। और इसका रियर प्रोफाइल देखें तो यहाँ आपको इसके डिज़ाइन में काफ़ी बड़ा चेंजेस दिखेगा, जहाँ आपको बिल्कुल नई Tail लैम्प मिलती है एल शेप में, जो कि लगभग कनेक्टेड है एक दूसरे से। बीच में किया का लोगो आ जाता है और इसके रियर बम्पर के डिज़ाइन को भी चेंज कर दिया गया है, जहाँ इसके रिफ्लेक्टर्स अब नीचे की तरफ आ गए हैं। ओवरऑल गाड़ी का डिज़ाइन देखा जाए तो हाँ, पहले से और ज़्यादा स्पोर्टियर और प्रीमियम लग रही है। और इसके इंटीरियर में भी आपको नया ड्यूल टोन थीम मिलेगा। इसके डैशबोर्ड के डिज़ाइन को भी चेंज कर दिया गया है, जहां इसके एसी वेंट्स के डिज़ाइन अभी भी पहले जैसे ही हैं, लेकिन इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और टच स्क्रीन को अब एक सिंगल यूनिट के साथ दिया गया है, जैसे कि हम लोगों ने X U V seven double O के साथ देखा है। फ्लोटिंग स्टाइल में है, जो देखने में काफ़ी अच्छी लग रही है। नीचे की तरफ बढ़े तो आपको नया एसी के स्विचेस मिलेंगे और जो लोग ऑटोमेटिक वेरिएंट लेंगे वो लोग को अब गियर लीवर के बदले एक रोटरी नॉब मिलेगा, जो काफ़ी प्रीमियम कार्स में दिया जाता है। उसी के बगल में आपको वेंटिलेटेड सीट्स के भी स्विचेस मिल जाते हैं। इस गाड़ी के exterior लुक हो या इंटीरियर, हर जगह ये आपको फील कराएगी कि आप एक प्रीमियम कार में बैठे हैं। और इसके इंजन ऑप्शन की बात करें तो आपको वही 1.5 लीटर का naturally aspirated petrol engine, 1.4 litre का टर्बो पेट्रोल इंजन और 1.5 लीटर का C R D I diesel engine ही मिलेगा। क्योंकि ये एक Facelift है तो किसी भी तरह का पावर और टॉर्क में चेंजेस नहीं किया जाएगा। ओवरऑल आपको इस गाड़ी का जो परफॉर्मेंस और माइलेज मिल रहा था वही मिलेगा। और रही बात इसकी फ़ीचर्स की, तो Seltos पहले से ही काफ़ी फीचर पैक गाड़ी रही है, लेकिन एक जगह ये मार खा जाती है अपनी ही सिबलिंग से, वो है इसका छोटा सा सनरूफ। लेकिन अब आपको Seltos के साथ बड़ा Panoramic SunRoof भी देखने को मिलेगा। तो जो लोग Seltos सिर्फ सनरूफ के चलते छोड़ के Creta की तरफ जा रहे थे वो लोग थोड़ा वेट कर लीजिए। और इसके अलावा Seltos में आपको ADAS सिस्टम को भी इंट्रोड्यूस किया जाएगा, क्योंकि एस्टर में आपको पहले से आ रहा है, फिर Creta के भी Facelift में आपको देखने को मिलेगा। इसीलिए कंपटीशन को ध्यान में रखते हुए Seltos में भी आपको एडास दे दिया जाएगा।
और Hyundai और किया दोनों तो सेम ही कंपनी है, तो Creta के साथ एडास दिया जाएगा तो Seltos के साथ भी दे ही दिया जाएगा। और आप लोग अगर Creta Facelift के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन पर लिंक आ रहा होगा, आप उसे क्लिक करके देख सकते हैं। और किया मोटर्स से बस एक रिक्वेस्ट है कि इसके Facelift वाले मॉडल की सेफ्टी में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जाए। सेम वही प्लेटफॉर्म वाली गाड़ी हमें इंडिया में भी मिले जो इंटरनेशनल मार्केट में बेची जाती है, क्योंकि जिस प्राइस पॉइंट में Seltos आती है वहाँ थ्री स्टार का सेफ्टी रेटिंग सूट नहीं करता इस गाड़ी पे। बस इसके बिल्ड क्वालिटी को इम्प्रूव कर दे, उसके बाद तो कोई कमी नहीं रहेगा इस गाड़ी में, धमाका मचा के रख देगी ये गाड़ी। तो चलिए इस वीडियो में तो इतना ही। ये एक छोटा सा वीडियो था Seltos Facelift के डिज़ाइन पे, सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दूं। फिर Seltos से रिलेटेड कोई और इन्फॉर्मेशन आएगा तो मैं आप लोगों को अपडेट कर दूंगा। फ़िलहाल आप लोग कमेंट करके बताइए नई वाली Seltos का डिज़ाइन कैसा लगा, और ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।